नमस्कार दोस्तों, Future निवेश चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस video में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे pnb metlife के guaranteed saving plan के बारे में। pnb metlife के guaranteed saving plan के बारे में एक ऑनेस्ट Review हमारे काफ़ी सारे व्यूअर्स हमें रिक्वेस्ट कर रहे थे कमेंट सेक्शन पे, जिसके चलते हमने डिसाइड किया कि इस प्लान के बारे में सही जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, हम आपको इस video की शुरुआत में ही बता दें कि इस video को बनाने के लिए हमें pnb metlife या उनके किसी भी कॉम्पिटिटर्स से कोई स्पॉन्सरशिप नहीं मिली है। हमारे बाकी वीडियोस की तरह ही ये भी एक नॉन स्पॉन्सर्ड video रहेगा, जहां पे हम अपनी कंप्लीट रिसर्च आपके सामने रखेंगे। इसमें हम इस प्लान की अच्छाइयाँ और बुराइयों को आपके सामने लाएंगे ताकि आप एक निष्पक्ष रूप से सही डिसीजन पे पहुंच पाएँ। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि pnb metlife guaranteed saving plan, जैसा कि नाम कहता है, एक गारंटीड प्रोडक्ट है। इसके रिटर्न्स कंप्लीटली गारंटीड होते हैं। वहीं पे इस प्लान के डिस्क्रिप्शन में Non-linked शब्द का भी प्रयोग किया गया है। Non-linked का मतलब होता है कि इस प्लान का शेयर मार्केट से कोई लेना देना नहीं है। इसमें आपके जो रिटर्न्स रहते हैं वो सुनिश्चित रहते हैं। शेयर मार्केट के उतार चढ़ाव का प्रभाव आपके रिटर्न्स पर देखने को नहीं मिलेगा। वहीं पे ये प्लान एक Non-Participating plan भी है। Non-Participating का मतलब होता है कि अक्सर हम देखते हैं बहुत सारे ऐसे Life insurance plans होते हैं जहां पे रिटर्न्स चार से लेके आठ परसेंटेज के बीच में मिलेगा ये कह दिया जाता है, बट कभी भी ये नहीं बताया जाता कि कितना मिलेगा, क्योंकि ये निर्भर करता है कि कंपनी ने उस साल प्रॉफिट कितना कमाया उस पर। जिस कारण से हमेशा हमें देखा गया कि भले ही चार से आठ परसेंटेज के रिटर्न्स हमें कैलकुलेट करके दिखा दिए जाते हैं, बट जब रिटर्न्स एक्चुअल में मिलते हैं तो केवल चार या साढ़े चार परसेंटेज का ही मिल पाता है। वहीं पे इस प्लान के Non-Participating होने की वजह से कंपनी के प्रॉफिट या उसके बोनस का प्रभाव भी इस प्लान पर आपको देखने नहीं मिलेगा। और ये एक Life insurance plan है। इसका मतलब इस प्लान में अगर आपकी किसी कारणवश मृत्यु हो जाती है तो आपकी फैमिली को एक लमसम लाइफ कवर भी इस प्लान में मिलेगा। इस प्लान के की बेनिफिट्स हैं इसका गारंटीड एडिशन का अमाउंट जो कि साल भर साल आपके प्लान में जुड़ता रहता है। दूसरा गारंटीड लमसम अमाउंट जो कि प्लान की Maturity पे आपको एक बड़ा सा अमाउंट दे दिया जाता है। तीसरा, आपको फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है इस प्लान में कि आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि कितना प्रीमियम आप देना चाहते हैं, पाँच साल, सात साल या दस साल। इन सभी बेनिफिट्स को हम एक एग्जाम्पल की मदद से आगे डिटेल में समझेंगे।
आइए दोस्तों देखते हैं कि ये प्लान किस तरह काम करता है। इसमें सबसे पहले आपको डिसाइड करना रहता है कि आप सालाना प्रीमियम कितना देना चाहते हैं। दूसरा, आप चुन सकते हैं कि ये सालाना प्रीमियम आप कितने सालों तक देना चाहते हैं। जैसा आप देख रहे हैं कि प्रीमियम पेमेंट टर्म पाँच साल, सात साल या दस साल का आप चुन सकते हैं। इसके बाद आता है कि पॉलिसी टर्म आप कितना रखना चाहते हैं। पॉलिसी टर्म आप दस साल, बारह साल, पंद्रह साल या बीस साल तक का भी चुन सकते हैं। दोस्तों अगर आपको डाउट है तो मैं बता दूं कि प्रीमियम पेइंग टर्म वो टर्म होता है कि आप कितने साल तक प्रीमियम देना चाहते हैं। वहीं पे पॉलिसी टर्म वो अवधि रहती है जितने सालों तक आपका जो लाइफ है वो कवर्ड रहता है एक इंश्योरेंस प्लान में। तो अगर आप पाँच साल का प्रीमियम पेइंग टर्म चुनते हैं और पॉलिसी टर्म दस साल का चुनते हैं तो इन पूरे दस साल में आपको आपके लाइफ का कवर मिलेगा। दोस्तों इससे पहले कि आप प्रीमियम पेइंग टर्म का चयन करें, कुछ ऐसी जानकारी है जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है इस सिलेक्शन को करने से पहले। आप जैसा जानते हैं कि इस प्लान में आपको गारंटीड एडिशन का अमाउंट मिलता है। अगर आपका प्रीमियम पेइंग टर्म पाँच साल का है तो आपको गारंटीड एडिशन रेट पाँच परसेंटेज का ही मिलेगा। वहीं पे अगर आपने अपना प्रीमियम पेइंग टर्म दस साल का चुना तो आपको गारंटीड एडिशन का अमाउंट भी दस प्रतिशत का मिलेगा। ठीक ऐसे ही सम अश्योर्ड ऑन Maturity, इसका मतलब वो अमाउंट जो कि आपको Maturity पे मिलता है वो भी अगर आप दस साल का चयन करते हैं तो आपको one thirty percentage of basic sum assured मिलेगा। दोस्तों इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आप चाहें तो इस प्लान में अपनी एलिजिबिलिटी भी चेक कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन कॉलम दिए गए हैं, फाइव पे, सेवन पे और टेन पे, और आगे दिया गया है कि आप अपना प्रीमियम पेइंग टर्म और पॉलिसी टर्म के किन किन ऑप्शंस को सेलेक्ट कर सकते हैं इनमें। साथ ही साथ आपको इस प्लान में मिनिमम एंट्री एज और मैक्सिमम एंट्री एज की जानकारी भी दी गई है। अगर आपको लगता है कि इस प्लान में बहुत ज़्यादा पैसा निवेश करना पड़ेगा तो ऐसा भी नहीं है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मिनिमम एनुअल प्रीमियम चौदह हज़ार रुपये से शुरुआत है इसकी, जिसमें अगर आगे चल के आप देखेंगे तो मिनिमम सम अश्योर्ड की वैल्यू है वो डेढ़ लाख रुपए तक की दी गई है। इसमें जो आप प्रीमियम देते हैं वो आप हाफ ईयरली मोड में देना चाहें वैसे दे सकते हैं, ईयरली मोड में दे सकते हैं, मंथली मोड में चाहें तो वैसे भी आप दे सकते हैं। इस प्लान के साथ साथ आप एक्सीडेंटल डेथ बेनिफिट राइडर और सीरियस इलनेस राइडर का चयन भी कर सकते हैं। आइए दोस्तों एक एग्जाम्पल की मदद से हम इस प्लान को अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे एक पैंतीस वर्ष के युवक का एग्जाम्पल लिया है जिन्होंने इस प्लान में निवेश करने का फैसला लिया।
इसमें इन्होंने 10 साल का प्रीमियम पेइंग टर्म चुना, जिसमें वो हर साल पचास हज़ार रुपये का अमाउंट देने के लिए रेडी हैं, और उन्होंने इसमें पॉलिसी टर्म 20 साल का चुना ताकि आने वाले 20 वर्षों के बीच में अगर उनको कुछ हो जाता है तो उनकी फैमिली को बीमा की राशि मिल सके। दोस्तों, सामान्य रूप से जब हम इस प्लान को समझते हैं तो हमें ये दिखाई देता है कि इस प्लान में आपको 10% का इंटरेस्ट रेट साल भर साल आपके प्लान में गारंटीड एडिशन के नाम पर जुड़ता हुआ दिखाई देता है। वहीं पे इस प्लान की जब Maturity होती है तो आपको आपके बेसिक सम अश्योर्ड जो कि 5.5 लाख रुपीस है, उसका 130% का अमाउंट आपको Maturity पे भी दे दिया जाता है, जिससे कुल मिला के इस प्लान में इनको Maturity पे 9.91 लाख रुपीस मिल जाते हैं। दोस्तों, पर आज आप जुड़े हैं Future निवेश चैनल के साथ। यहाँ पे वो सभी बातें आपके सामने खोल के रख दी जाएंगी जो कि आपका बैंक ऑफिसर या एजेंट आपके सामने आने नहीं देगा। दोस्तों, इसी बात पे हो जाए इस video पे एक लाइक। पहली बात आपको समझनी ये है कि यहाँ पे गारंटीड एडिशन का जो 10% का अमाउंट दिया जा रहा है वो क्यूमुलेटिव प्रीमियम्स पे दिया जा रहा है। दोस्तों, यहाँ पे क्यूमुलेटिव प्रीमियम शब्द को समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये एक बेसिक मिस्टेक है जो अक्सर लोग कर बैठते हैं, क्योंकि आपको देखना ये है कि यहाँ पे क्यूमुलेटिव प्रीमियम्स का जिक्र किया गया है। इसका मतलब केवल आपको जो इसमें इंटरेस्ट रेट 10% का मिलेगा वो आपकी दी हुई राशि पे मिलेगा। इसका मतलब आपको अगले साल जब इंटरेस्ट रेट कैलकुलेट किया जाएगा तो आपको पिछले साल का जो इंटरेस्ट मिला उस पर इंटरेस्ट नहीं दिया जाएगा। दोस्तों, सुनने में ये बहुत छोटी बात लगती है, मगर अगर आप पावर ऑफ कंपाउंडिंग को समझेंगे तो ये एक बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे 1 लाख रुपए का जो आप सम दे रहे हैं उस पे जो 10% का इंटरेस्ट रेट पे आपको 10,000 रुपये की राशि मिली, अगले साल जब 2 लाख रुपए आप डालेंगे तो वो जो 10,000 रुपये आपको मिला उस पर आपको इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, केवल 2 लाख रुपए पे ही आपको इंटरेस्ट कैलकुलेट किया जाएगा। इस तरह से साल भर साल इंटरेस्ट पे जो इंटरेस्ट मिलता है उसे आप लूज़ कर रहे हैं। दोस्तों, दूसरी बात, अगर आप इस इलस्ट्रेशन को अच्छे से देखेंगे तो समझेंगे कि 35 वर्ष से लेके 45 वर्ष तक इनको गारंटीड एडिशन का 10% का अमाउंट तो मिल रहा है, बट आगे आने वाले दस सालों में इस तरह के गारंटीड एडिशंस का जिक्र नहीं है। इसका मतलब ये जो गारंटीड एडिशन या फिर इंटरेस्ट जो दे रहे हैं वो केवल तब तक दे रहे हैं जब तक आप प्रीमियम पे कर रहे हैं। उसके बाद जो इनको इंटरेस्ट मिलता है वो आपके साथ शेयर नहीं किया जा रहा है। दोस्तों, इसके डेथ वाले केस में अगर आप देखेंगे तो 35 वर्ष के इस युवक ने जब 5 साल तक प्रीमियम भरा और पाँचवें साल में अगर इनकी किसी कारणवश डेथ हो जाती है तो उन्होंने टोटल पैसा दे दिया होगा पचास हज़ार मल्टीप्लाइड बाय पाँच, जो कि होगा ढाई लाख रुपए। और जब इस केस में डेथ होती है तो इनकी नॉमिनी को साढ़े छः लाख रुपए दे दिया जाता है। ये होता है इनके बेसिक सम अश्योर्ड जो कि साढ़े पाँच लाख रुपए की राशि होती है, प्लस वो गारंटीड एडिशन का अमाउंट जो साल भर साल प्रीमियम पेइंग टर्म के दौरान जुड़ता रहा। दोस्तों, अगर आप इस रिटर्न्स को देखेंगे तो ये बात तो सुनिश्चित है कि कोई ऐसा इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस गारंटीड वाला नहीं है जहां पे पाँच साल में आपके पैसे डबल से भी ज़्यादा हो जाएं। बट ये सिनेरियो है अगर पाँच वर्ष में किसी व्यक्ति की डेथ होती है तो। पर आपको ये सोचना है कि पाँच साल में डेथ होने पे अगर साढ़े छः लाख रुपए की राशि मिल भी जाती है तो इससे आपकी फैमिली का कितने सालों तक गुजारा हो पाएगा। दोस्तों, मान लेते हैं कि आगे जाके आपके साथ ऐसी कोई परिस्थिति आ गई कि आप आगे के प्रीमियम्स नहीं दे पा रहे, तो ऐसे कंडीशंस में अगर आप इस प्लान से अपने आप को बाहर निकालना चाहें तो आपके द्वारा दिया हुआ प्रीमियम अमाउंट भी पूरी तरह से वापस नहीं मिल पाता है। दोस्तों, अगर आप इस प्लान को इसलिए ले रहे हैं ताकि आपके पास भी एक Life insurance कवर रहे, तो आपको बिना रिटर्न्स के बारे में सोचे टर्म इंश्योरेंस कवर लेना चाहिए, जहां पे लगभग लगभग 10 से पंद्रह हज़ार रुपये साल के दे के आप एक करोड़ रुपए तक की राशि का टर्म इंश्योरेंस कवर ले सकते हैं। क्योंकि Life insurance एक इन्वेस्टमेंट नहीं है, ये एक सिक्योरिटी है कि कल अगर आपकी किसी कारणवश मृत्यु हो जाए तो आपकी फैमिली को एक फाइनेंशियल सपोर्ट का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास ऐसे कोई रिश्तेदार हों जो कि ऐसी बुरी परिस्थिति में आपकी फैमिली को एक करोड़ या पचास लाख रुपए तक की भी राशि देने के लिए तैयार हो, तो फिर आपको टर्म इंश्योरेंस लेने की आवश्यकता नहीं है और ना ही आपको इस तरह के प्लान में निवेश करने की ज़रूरत है। दोस्तों, अगर आप इस तरह के प्लान्स में इसलिए निवेश कर रहे हैं ताकि आप आने वाले सालों में अच्छा रिटर्न्स कमा सकें, एक बड़ा अमाउंट इकट्ठा कर सकें, तो इस तरह का निवेश आपको ऐसा करने में मदद नहीं करेगा, बल्कि आपके पैसों का मूल्य साल भर साल इस तरह के प्लान में निवेश करके खोता चला जाएगा।
दोस्तों, अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो इतने सारे ऑप्शंस हैं। आप चाहें तो एफडी करा लीजिए कि कम से कम अगर आप ब्रेक कराएंगे तो आपको आपके द्वारा दी हुई राशि तो वापस मिलेगी। दोस्तों, हमें सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है गारंटी वाला शब्द, और कितना अच्छा होता अगर सब चीज़ दुनिया में गारंटीड रूप से मिलती, कितना इजी हो जाता लाइफ। शायद यही कारण है कि अगर हमें कोई कंपनी आकर ये कह दे कि पाँच प्रतिशत का आपको गारंटीड रिटर्न देगी तो वो हमें ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है म्यूचुअल फंड्स में 10 से 15 परसेंटेज के नॉन गारंटीड रिटर्न्स की अपेक्षा। दोस्तों, इसी के साथ मैं आप लोग सबसे विदा लेता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको इस video में कुछ नया सीखने को मिला होगा, कई लोगों को ये video मददगार भी साबित हुई होगी। आप इस video में लाइक और कमेंट ज़रूर करें, जिससे कि यूट्यूब में बाकी व्यूअर्स भी जो इस प्लान के बारे में सर्च कर रहे हैं उन तक भी ये video सबसे पहले पहुंच पाए। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इससे हमारा मोटिवेशन बना रहता है कि हम नए वीडियोस आप लोग के बीच ला पाएँ। जय हिंद, जय भारत।